हेलो नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब दोस्तों? बीते कुछ दिनों में मैं अपने कुछ पर्सनल कामों में बिजी था, इसलिए आपके लिए मैं वीडियोस नहीं ला पा रहा था। बट अब मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एक रेगुलर इंटरवल के बाद आपको एक अच्छी वीडियो, क्वालिटी वाइज वीडियो मिलती रहे। और दोस्तों इसके साथ साथ मैं आपसे एक बात और करना चाहूँगा। जैसे हमारे कमेंट सेक्शन में कुछ हमारे फ्रेंड्स, हमारे कलीग्स बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पूछते हैं, जिसका आंसर मैं पर्टिकुलर उस कमेंट सेक्शन में सिर्फ रिटर्न में देना नहीं चाहता और अच्छी तरीके से दे भी नहीं पाऊंगा। इसीलिए अब मैं एक नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूं, जो हमारे कमेंट सेक्शन में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उनमें से टॉप 5 क्वेश्चंस को मैं उठाऊंगा और उनको एक अपनी वीडियो में पूरा फुल्ली एक्सप्लेन करूंगा। तो ये तो रही हमारे नेक्स्ट सीरीज की बात। तो अभी हम बात कर लेते हैं अपने टरबाइन ऑटोमेशन सीरीज के बारे में, जिसमें से आज का टॉपिक है turbine oil system. कि टरबाइन में जो oil सिस्टम होता है वो किस तरीके से वर्क करता है, क्या उसकी इंटरलॉकिंग्स होती हैं और उनकी ज़रूरत ही हमें क्यों पड़ी, और इस oil सिस्टम में कौन कौन से एसोसिएटेड पंप्स होते हैं, इसकी पूरी डिटेल्स को आज हम समझने वाले हैं। मे भी हो सकता है ये वीडियो कुछ लंबी हो जाए, इसलिए हम इसे दो पार्ट्स में कवर कर लेंगे। तो इस टॉपिक को हम कुछ पॉइंट बाय पॉइंट को समझने वाले हैं, जिनमें से कुछ हमारे पॉइंट्स हैं। जैसे पहला हमारा हो जाएगा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम ये समझेंगे कि turbine oil system की हमें जरूरत ही क्यों पड़ी। हमारी टरबाइन वैसे भी तो चल सकती थी, लेकिन हम फिर भी उसमें oil अगर प्रोवाइड करा रहे हैं तो उसका रीजन क्या है। सेकेंड पॉइंट पे हम बात करेंगे types of oil system. Types of oil system. Third point की हम बात करेंगे एसोसिएटेड पंप्स। उसके बाद हम फोर्थ पॉइंट पे बात करेंगे oil filter and cooler के बारे में। और जो फिफ्थ हमारा जो पॉइंट होगा वो होगा हमारा DCS interlocks पे। हम इन 5 पॉइंट्स में टरबाइन के कंप्लीट oil सिस्टम को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम उसके इंट्रो से स्टार्ट कर लेते हैं। एक चीज हमने बचपन में ही पढ़ी थी और हम सभी जानते हैं कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। अगर हम टरबाइन में oil प्रोवाइड करा रहे हैं, oil की हमें जरूरत पड़ रही है, तो इसका मतलब वहां पे कुछ ना कुछ उसका मेन रोल इंपॉर्टेंस जरूर है। अब फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये हमारा कोई टरबाइन शाफ्ट है और ये हमारी एक बैरिंग है। अब इस बैरिंग के अंदर हमारा शाफ्ट रहेगा और वो रोटेट करेगा। अब क्या होगा, बाई ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से जो हमारा रोटर होगा उसका फोर्स हमारे बैरिंग के लोअर सेक्शन में ज्यादा होगा, अपर सेक्शन में उतना हमारा फोर्स नहीं होगा। और यहीं से अगर हम टरबाइन को रोटेट कराना स्टार्ट कर देंगे तो क्या होगा, बाई फ्रिक्शन यहाँ पे जो है एक एनर्जी जनरेट होगी, एक टेम्परेचर जनरेट होने लगेगा, जिससे क्या होगा हमारा जो बैरिंग है वो हमारा डैमेज हो सकता है। ओवर हीटिंग में हमारी टरबाइन भी ट्रिप हो जाएगी।
इन सब चीज़ों से बचाने के लिए हम ऑयल सिस्टम का यूज़ करते हैं। ऑयल सिस्टम का काम क्या होगा, इस रोटर और हमारे जो बेयरिंग लगा हुआ है इसके बीच में एक ऑयल फिल्म जनरेट कर देगा, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारे जो फ्रिक्शन लॉसेस हैं वो काफ़ी हद तक मिनिमाइज हो जाएंगे। तो पहला पॉइंट हो गया कि हमारा जो टरबाइन शाफ्ट जो हमारी उस बेयरिंग पे घूम रही है उसके फ्रिक्शन लॉसेस को कम करने के लिए हमने अपना ल्यूब्रिकेशन ऑयल सिस्टम यूज़ कर लिया। उसके साथ साथ क्या होगा, जब हमारा रोटर कंटिन्यू रोटेट करता रहेगा और उसमें स्टीम हमारी आ रही है, रोटर हमारा रोटेट कर रहा है, उसकी वजह से बेयरिंग्स में हमारा हीट जनरेट होने लगता है। उस हीट जनरेशन को कंपनसेट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हम ऑयल सिस्टम का यूज करते हैं और उसके जो हमारी हीट ऑयल हमारी एब्जॉर्ब करेगा तो ऑयल भी हमारा गर्म हो जाएगा। तो उस ऑयल को फिर से ठंडा करने के लिए, अपने रिक्वायर्ड पैरामीटर तक पहुंचाने के लिए हम फिल्टर कूलर का यूज करते हैं। और ऑयल के अंदर कोई फॉरेन मटेरियल आ गया या किसी भी चीज का इम्प्योरिटीज आ रही है, उसको रिमूव करने के लिए हम फिल्टर यूज कर लेते हैं। तो ये हमारे कुछ बेसिक चीजें होती हैं जो टरबाइन में हम ल्यूब्रिकेशन साइड से यूज करते हैं। अब जो हमारा जो टरबाइन में जो ऑयल सिस्टम का यूज करते हैं उसका कंट्रोलिंग के लिए भी यूज करते हैं, जिसे हम बोलते हैं Governing oil system. एक्चुअली क्या होता है, जब हमारी टरबाइन का एक काफ़ी पहले टाइम पे हमारी टरबाइनें मैकेनिकल सिस्टम के थ्रू चलती थी। मैकेनिकल सिस्टम से कुछ अपग्रेडेशन आया तो हमने इलेक्ट्रिकल सिस्टम का यूज़ किया। अब इलेक्ट्रिकल सिस्टम का जो अपग्रेडेशन आ गया है वो होता है इलेक्ट्रो हाइड्रोलिक, मतलब हम इलेक्ट्रिकल सिग्नल का भी यूज़ करेंगे और हाइड्रोलिक ऑयल का भी यूज़ करेंगे, उसके लिए भी हम ऑयल सिस्टम का यूज़ करते हैं। और इसके साथ साथ अगर हमें रोटर को लिफ्ट कराना है तो जैकिंग के लिए अभी हम इस ऑयल सिस्टम का यूज़ करते हैं। तो ये कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिसकी वजह से हम turbine oil system का यूज़ करते हैं। तो ये तो हो गया हमारा इंट्रोडक्शन कि टरबाइन में ऑयल सिस्टम की रिक्वायरमेंट क्या है और हम उसे क्यों लगाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ ऑयल सिस्टम। अगर हम टाइप्स ऑफ ऑयल सिस्टम की बात करेंगे तो सबसे पहला जो आ जाएगा हमारा वो आ जाएगा lubrication oil system. Lubrication oil system. Second हमारा आ जाएगा control oil system, जिसे हम Governing oil system भी बोलते हैं। तीसरा आ जाएगा हमारा jacking oil system. जैसा कि हम इंट्रोडक्शन में ही बात कर चुके हैं, रोटर के बेयरिंग्स को लुब्रिकेशन प्रोवाइड करने के लिए जिस सिस्टम का हम यूज करेंगे वो होगा हमारा लुब्रिकेशन ऑयल सिस्टम। जो हमारे HPLP actuator होते हैं जो कि हमारे स्टीम के इनलेट फ्लो को कंट्रोल करने के लिए यूज होते हैं, वो होता है हमारा कंट्रोल ऑयल सिस्टम।
और टरबाइन के रोटर को लिफ्ट कराने का जो काम होता है वो होता है jacking oil का, तो इसलिए इसका बोलते हैं jacking oil system. Turbine में जो ऑयल सिस्टम यूज होता है बेसिकली ये तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि एसोसिएटेड पंप्स, इन तीनों सिस्टम्स को कंट्रोल करने के लिए कौन कौन से पंप्स का हम यूज करते हैं, तो इसको हम आगे समझ लेते हैं। अगर हम lubrication oil system की बात करें तो सबसे पहले होता है हमारा MOP, जिसे बोलते हैं हम मैकेनिकल ऑपरेटेड पंप या मोटर ऑपरेटेड पंप। ये दोस्तों दो तरीके का होता है। हमारी कुछ डिजाइन ऐसी होती हैं कि टरबाइन के रोटर में ही हम एक मैकेनिकल पंप को लगा देते हैं। अगर हम वहां से लुब्रिकेशन सिस्टम को कंट्रोल कर रहे हैं तो उसे बोलते हैं मैकेनिकल oil pump. दूसरा ऑप्शन में मिल जाता है कि इस पंप के लिए हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई प्रोवाइड कराएंगे, जो कि हमारा ऑयल टैंक होगा उसके पास में कहीं पे MOP लगा होगा, तो उसे बोलते हैं इलेक्ट्रिकल oil pump. दूसरा आ जाता है हमारा AOP, auxiliary oil pump. तीसरा आता है हमारा EOP, emergency oil pump. Emergency oil pump क्या होता है, ये हमारा जब हमारा MOP और AOP दोनों ही फेल हो जाएंगे तो उस कंडीशन में हमारा EOP pump start हो जाता है। EOP pump की दोस्तों खासियत क्या होती है, ये पहली बात तो दो तरीके का होता है, AC driven भी होगा और DC driven भी होगा। इसके साथ साथ क्या होता है, ये दोनों MOP और EOP pump जब हमारी टरबाइन को oil प्रोवाइड कराएंगे और oil प्रोवाइड कराने के बाद जब हमारा oil वापस आता है तो वो हमारा oil filter and cooler से होते हुए फिर टैंक में वापस पहुंचता है, फिर टैंक से हम उसे उठा के फिर से टरबाइन में फीड करा देते हैं। लेकिन अगर हमारा EOP pump चल रहा है तो EOP pump, मान लीजिए हमारा प्लांट में ब्लैकआउट हो गया, उस समय हमें EOP pump को स्टार्ट करना है, तो EOP क्या होगा, हमारा DC driven होगा। अब अगर ये DC driven pump को oil को अगर हम oil filter and cooler से पास कराते हुए फिर हम टरबाइन को प्रोवाइड कराएंगे तो उसको लोड ज़्यादा पड़ेगा, उसकी बैटरी बैंक होगी वो जल्दी ही ड्रेन हो जाएंगी। तो इन सब चीज़ों से बचाने के लिए EOP को हम oil filter and cooler से पास ना कराते हुए डायरेक्ट इस oil को टैंक से सीधे हम टरबाइन पे ले जाएंगे, टरबाइन से सीधे फिर से टैंक में ले आएंगे, ताकि हम ज़्यादा देर तक EOP को चला पाएं और ब्लैकआउट जो है उसे हम अपना कंट्रोल करने के बाद वापस MOP या EOP pump को स्टार्ट कर लें। अब मान लीजिए किसी केस में ये तीनों पंप फेल हो जाते हैं तो उसके लिए हम एक ओवरहेड टैंक लगाते हैं। ओवरहेड टैंक क्या होता है, ये काफी हाइट पे एक oil टैंक लगाया जाता है।
किसी भी रीजन की वजह से अगर हमारे तीनों oil पंप ट्रिप हो जाते हैं तो ये हमारा ओवरहेड टैंक जो होता है वो बाई ग्रेविटी हमारी टरबाइन के रोटर और बैरिंग्स में जो हमारा ल्यूब्रिकेशन का oil है उसे सर्कुलेट कराने के लिए हम ओवरहेड टैंक का यूज करते हैं। और एक इंटरलॉकिंग भी होती है, जब तक ओवरहेड टैंक का जो लेवल होता है वो नॉर्मल नहीं होगा तब तक हमारा कोई भी oil पंप स्टार्ट नहीं होगा, और oil पंप स्टार्ट नहीं होगा तो हम टरबाइन को स्टार्ट नहीं कर सकते। इसका मतलब हमारा प्लांट के स्टार्टअप टाइम पे हमें ओवरहेड टैंक के oil लेवल को भी मेंटेन रखना पड़ता है। तो ये हमारे बेसिकली कुछ पंप हैं जो हमारे ल्यूब्रिकेशन के लिए यूज होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंट्रोल oil पंप के लिए। कंट्रोल oil पंप का दोस्तों होता है COP। ये एक सिंपल एक पंप होता है कंट्रोल oil पंप। इसका प्रेशर होता है हमारा 9 to 13 kg per centimetre square, और ये डिपेंड करता है कि हमारी टरबाइन की रेटिंग क्या है। हो सकता है हमारा जो COP है, कंट्रोल oil प्रेशर जो होता है वो 9 kg उसका नॉर्मल हेडर प्रेशर हो, हो सकता है उसका 10 हो, 11 हो, 12 हो, 13 हो। ये डिपेंड करेगा कि हमारी टरबाइन की रेटिंग क्या है, उसके हिसाब से ही हम कंट्रोल oil प्रेशर का हम अपना प्रेशर को मेंटेन रखेंगे। फिर से बता दूं एक बार, कंट्रोल oil प्रेशर जो होता है वो हमारे LP और HP actuator को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है, जो कि हमारे टरबाइन में जो इनलेट स्टीम आ रही है उसको कंट्रोल करता है। ये हो गया हमारा COP pump. अब हम बात कर लेते हैं jacking oil system की। jacking oil system को कंट्रोल करने के लिए हम GOP pump का यूज करते हैं, जो कि होता है jacking oil pump. अब jacking oil पंप भी हमारा दो तरीके से होता है, एक हमारा AC driven होगा, एक हमारा DC driven होगा। अब jacking oil पंप हमारा किस समय काम करेगा, ये जब हम DCS की इंटरलॉक्स की बात करेंगे तब हम इस पे बात करेंगे। वैसे jacking oil पंप का जो प्रेशर होता है वो 180 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, क्योंकि ये जो हाईली लोडेड हमारा जो रोटर शाफ्ट होता है उसे लिफ्ट कराने के लिए जिस पंप का हम यूज करते हैं वो होता है हमारा jacking oil पंप। और इतना हाईली लोडेड रोटर शाफ्ट को उठाने के लिए हमें प्रेशर भी हाई चाहिए, इसीलिए इसका प्रेशर होता है 180 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हो गया हमारे एसोसिएटेड पंप्स के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं oil filter and cooler के बारे में। अब जब हमारी टरबाइन जो होती है उसमें हम ल्यूब्रिकेशन oil प्रोवाइड करा रहे हैं या फिर हम jacking oil प्रोवाइड करा रहे हैं, किसी भी तरीके का oil प्रोवाइड करा रहे हैं, तो टरबाइन तो ऑलरेडी स्टीम की वजह से हीटेड है, प्लस जब हमारी बैरिंग्स का जो टेम्परेचर होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हम ल्यूब्रिकेशन ऑयल सिस्टम का यूज करते हैं। तो जो हमारी oil होता है वो बैरिंग में ल्यूब्रिकेशन प्रोवाइड कराने के साथ साथ बैरिंग की जो हीट होती है उसे भी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो उस हीट को एब्जॉर्ब करने के बाद हमारा जो oil होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो अब हमारी रिक्वायरमेंट ये होती है कि हमारा जो turbine oil system है उसमें हम 46 नंबर का oil हम यूज़ करते हैं, पहली बात। दूसरी बात, उसका टेम्परेचर हम 43 से 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक मेंटेन रखते हैं। और दोस्तों ये तो हमारा फिक्स ही हो गया, लेकिन ये जो टेम्परेचर होता है, फिर से बता दूं, ये हमारे टरबाइन के रेटिंग पे डिपेंड करता है। हो सकता है ये प्लस माइनस 2-3 हो, इससे ज़्यादा डिफरेंस इसमें नहीं होता। अब मान लीजिए जैसे ही हमारा टरबाइन में oil रिटर्न होके वापस आया, उसका टेम्परेचर हो गया 52-53, तो उसको हमें इस रेंज के अंदर वापस लाना है। इस रेंज के अंदर वापस लाने के लिए हम कूलर का यूज़ करते हैं। अगर बाई चांस उस किसी मेटल लॉस की वजह से या किसी भी रीजन की वजह से हमारे oil में कोई फॉरेन मटेरियल आ गया, कोई इम्प्योरिटीज आ गई, उसको रिमूव करने के लिए हम फिल्टर का यूज़ करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि हम इस टेम्परेचर को इतने पे ही मेंटेन क्यों रखते हैं, 43 से डाउन क्यों नहीं ले जा सकते, 48 से ज़्यादा क्यों नहीं ले जा सकते। तो उसका रीज़न ये होता है, अगर हम 43 डिग्री टेम्परेचर से कम ले जाएंगे तो हमारी जो oil की विस्कोसिटी होती है, जो थिकनेस होती है, मोटाई होती है, वो हमारी बढ़ जाएगी। जैसे अगर हम पानी की ही बात करें, पानी को जितना ज़्यादा हम गर्म करते हैं उसकी विस्कोसिटी हमारी कम हो जाती है, और 100 डिग्री पे जाके उसकी विस्कोसिटी इतनी कम हो जाती है कि वो हमारी वेपर में कन्वर्ट हो जाती है। अगर उसी पानी को ही हम 0 डिग्री तक ले आए तो एक टाइम ऐसा आएगा कि पानी की थिकनेस इतनी ज़्यादा मोटी हो जाएगी कि वो बर्फ़ के रूप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। तो इसका मतलब जैसे जैसे हम किसी भी फ्लूइड के टेम्परेचर को डाउन करेंगे उसकी विस्कोसिटी, थिकनेस बढ़ने लगेगी। अब अगर हमारा टरबाइन के जो oil है उसका टेम्परेचर 43 से नीचे चला गया तो क्या होगा, हमारे oil की विस्कोसिटी, थिकनेस बढ़ गई। तो वो क्या करेगी, जो हमारा बैरिंग और रोटर के बीच में जो हम एक फिल्म जनरेट कर रहे थे वो फिल्म प्रॉपर फिल्म नहीं बन पाएगी, क्योंकि वो तो मोटा हो गया, गाढ़ा हो गया। गाढ़ा होने की वजह से क्या होगा, वो प्रॉपर तरीके से ना ल्यूब्रिकेशन कर पाएगी। सेकंड प्रॉब्लम, प्रॉपर तरीके से टेम्परेचर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। थर्ड प्रॉब्लम, हमारा जो पंप होगा उसका लोड भी बढ़ जाएगा। इन सब चीज़ों की वजह से क्या होगा, एक तो हमारा टरबाइन का ही वाइब्रेशन बढ़ने लगेगा, टरबाइन का ऑपरेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा। तो इसलिए हमारी ये कंडीशन हो जाती है कि हमें 43 डिग्री से इसे अप रखना है। अब बात कर लेते हैं 48 डिग्री से ज़्यादा क्यों नहीं हो सकता। अब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा oil की हमारी थिकनेस कम होती रहेगी। अब हमें बेयरिंग और रोटर के बीच में एक फिल्म, प्रॉपर फिल्म चाहिए, ऐसा ना हो कि वो बहुत ज़्यादा पतली हो, ऐसा भी ना हो कि वो बहुत ज़्यादा मोटी हो जाए। तो इन सब चीज़ों को बचाने के लिए हम oil का जो टेम्परेचर होता है वो 43 से 48 के बीच में रखते हैं। तो ये हमारा पॉइंट हो गया oil filter and cooler को लेके। अब हम बात कर लेते हैं DCS interlocks के बारे में।
कि इन सभी पंप्स को, ऑयल सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए हम DCS में कौन कौन सी इंटरलॉकिंग यूज करते हैं। तो आइए अब उसे समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हम आ चुके हैं अपने इंटरलॉकिंग सेक्शन पे। तो अभी हम बात करेंगे सबसे पहले lube oil system में lubrication oil system के main oil pump और auxilary oil pump के बारे में, जो कि हमारे नॉर्मल रनिंग ऑपरेशन के टाइम पर हमारे यूज होते हैं। तो सबसे पहले हम इसको समझ लेंगे, उसके बाद lubrication oil system का जो हमारा EOP और ओवरहेड टैंक का जो इंटरलॉकिंग है उसको हम समझेंगे। तो हमारे नॉर्मल रनिंग ऑपरेशन के टाइम पे जो हमारा नॉर्मल हेडर प्रेशर है, मान लीजिए वो 2.6 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। हो सकता है हमारी टरबाइन रेटिंग के अकॉर्डिंग ये हमारा 2 kg ही हो या 3 kg हो, बट इसी के आसपास ही आपको मिलेगा। इस सेट पॉइंट के अकॉर्डिंग जो हमारा लो सेट पॉइंट है वो हमारा 2.125 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो इन्हीं के अकॉर्डिंग हमारे ये जो DCS में जो इंटरलॉकिंग्स बनाई जाती हैं वो आगे हमने दे रखी हैं। तो देखते हैं स्टार्ट प्रीमिसेस। जब हम पंप को स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने DCS site से, तो कौन से हमारे इंटरलॉक्स हेल्दी होने चाहिए। इस केस में क्योंकि ये हमारा सिस्टम टरबाइन के स्टार्टअप टाइम पे ही यूज हो जाता है, इसीलिए इसको सिर्फ डिवाइस जो है हमारी ड्राइव है हमारे जो वो रिमोट में सेलेक्ट होनी चाहिए। उसके बाद ऑटो स्टार्ट में कब होगी? ऑटो स्टार्ट हमारा ये दो पंप लगे हुए हैं, ये दोनों पंप हमारे, एक पंप तो चल ही रहा है, दूसरा पंप हमारा ऑटो में स्टार्ट कब होगा? Lube oil header pressure low, जैसे ही हमारा हेडर प्रेशर मान लीजिए अभी 2.5 2.6 चल रहा था, वो किसी भी रीजन की वजह से डाउन होते होते 2.125 से भी अगर नीचे चला जाता है तो हमारा AOP तुरंत हमारा स्टार्ट हो जाएगा। या फिर स्टैंड बाई फीडर फॉल्ट, हमारा जो MOP जो हमारा मोटर ऑपरेटेड पंप था किसी भी रीजन की वजह से ट्रिप हो जाता है तो तुरंत हमारा AOP अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। Stand by drive not running, किसी भी रीजन की वजह से हमारा main oil pump अगर स्टार्ट नहीं हो पा रहा है तो हमारा AOP अपने आप लाइन में आ जाएगा। ये हमारा जो ऑयल सिस्टम है ये ऑटो में ट्रिप कब होगा? ऑटो में ट्रिप होगा हमारा फीडर फॉल्ट की कंडीशन में। अब फीडर फॉल्ट की कंडीशन क्या हो सकती है? मान लीजिए कोई हमारी स्पार्किंग हो गई, हमारे फीडर में ही कोई प्रॉब्लम आ गई, हमारा जो पंप है वो ओवरलोड की वजह से ट्रिप हो गया, किसी भी रीजन की वजह से अगर हमारा ट्रिप होता है तो वो हमारा ऑटो ट्रिप में पहुंच जाएगा। उसके बाद हम अलार्म और इंडिकेशंस क्या क्या ले लेते हैं। अब मान लीजिए हम सबसे बेसिक जो हमारी होती है, हम ड्राइव का मोड ले लेते हैं कि हमने ड्राइव को रिमोट में सेलेक्ट कर रखा है या लोकल में सेलेक्ट कर रखा है। ड्राइव का स्टेटस क्या है, हेल्दी है, अनहेल्दी है, क्या स्टेटस है वो हम ले लेते हैं। फीडर फॉल्ट का हम एक इंडिकेशन ले लेते हैं। इसी के साथ साथ अगर हमारी रिक्वायरमेंट कुछ और भी इंडिकेशंस को लेने के लिए है तो हम उन इंडिकेशंस को भी अपने DCS पे बढ़ा सकते हैं। अब इसके बाद हम समझ लेते हैं जो हमारा इमरजेंसी ऑयल पंप है, जो कि हमारा इमरजेंसी कंडीशन में स्टार्ट होगा, उसकी इंटरलॉकिंग्स, उसकी स्टार्ट प्रोमिसेस क्या होती हैं वो समझ लेते हैं। तो दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं अपने DC driven emergency oil pump के बारे में।
एक्चुअली देखिए, पहले इसमें नॉर्मल हेडर प्रेशर जो हमारे टरबाइन का रहता है वो तो हमारा सेम ही है। अगर हमारा उससे नीचे प्रेशर पहुंचा, 2.125 तक पहुंचा, तुरंत हमारा EOP start हो जाएगा। अगर प्रेशर फिर भी हमारा डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा है और जैसे ही वो 1.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर पे पहुंचेगा, तुरंत हमारा जो DC driven EOP pump है वो स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद स्टार्ट प्रीमिसिव में लेंगे तो ड्राइव रिमोट सेलेक्टेड होनी चाहिए। ऑटो स्टार्ट कब होगा? हमारी नॉर्मल कंडीशन में हमारी क्या था, lube oil header pressure low. जैसे ही हमारा lube oil header pressure low हुआ, EOP start हो गया। लेकिन अगर हमारा अब lube oil header pressure low low हो जाता है तो हमारा EOP start हो जाएगा। दूसरे ऑटो स्टार्ट की हमारी कंडीशन क्या होगी, lube oil header pressure low low भी है और टरबाइन की जो स्पीड है वो हमारा 20 RPM या उससे कम पे है, तो तुरंत हमारा जो DC driven EOP pump है वो हमारा स्टार्ट हो जाएगा। बाकी सेम ऑटो ट्रिप हमारा फीडर फॉल्ट इंडिकेशंस जो हम अपने DC side से लेना चाहते हैं। इसके साथ साथ हमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है, जो DC driven EOP pump होता है उसके oil सर्किट में कभी भी हमारा oil cooler एंड filter को नहीं लेते हैं, ताकि हम टरबाइन बैरिंग्स में पॉजिटिव oil का जो सप्लाई है उसे परमानेंटली प्रोवाइड कराते रहें, जब तक कि हमारा जो नॉर्मल प्रेशर जो है हमारा 2.65 तक अचीव ना कर ले, तब तक हमारा EOP pump start हो जाएगा। और जैसे ही हमारा नॉर्मल प्रेशर पे अचीव होगा और DC EOP जो है अपना ऑटो स्टॉप हो जाएगा। तो ये हमारी है EOP की इंटरलॉकिंग। और जो हमारा ओवरहेड की इंटरलॉकिंग होती है वो हमारी होती है oil के लेवल को लेके। उसमें क्या होता है, हमारा दो लेवल सेंसर लगे होते हैं, एक हमारा लो पे और एक हाई पे। अब हम अगर किसी भी पंप को चलाना चाहते हैं या अपने टरबाइन को स्टार्ट करना चाहते हैं तो जो हमारा ओवरहेड टैंक का लेवल है उसे हमें नॉर्मल रखना पड़ेगा। नॉर्मल मतलब उसकी एक लिमिट होती है, मान लीजिए 80% पे हमने उसका लिमिट लगा रखी है, तो जब तक 80% से ऊपर हमारा oil लेवल उसमें नहीं हो जाएगा तब तक हम इनमें से किसी भी ड्राइव को स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये तो थी हमारी lubrication oil system के बारे में बात। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कंट्रोल oil system के बारे में। जो हमारा कंट्रोल oil system होता है उसका नॉर्मल हेडर प्रेशर मान लीजिए 9 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर है और उसका जो लो सेट पॉइंट है वो 7.65 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। जब भी हम इसे स्टार्ट प्रीमिसेस की बात करेंगे, जब भी हम इस पंप को स्टार्ट करने के लिए कमांड देंगे, तो उसके लिए पहली बात तो हमारी ड्राइव जो है वो रिमोट सेलेक्टेड होनी चाहिए। सेकंड पॉइंट, जो lube oil pressure not low low, मतलब हमारा जो ल्यूब oil प्रेशर होगा वो हमारा 1.5 kg से ऊपर होना चाहिए। ऑटो स्टार्ट की बात करेंगे तो हमारा कंट्रोल oil प्रेशर लो, जैसे ही हमारा control oil pressure low set point को अचीव करेगा, जो हमारा स्टैंड बाई पंप होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। सेम ऑटो ट्रिप हमारा फीडर फॉल्ट के लिए, अलार्म एंड इंडिकेशन जो कुछ भी हम लेना चाहें। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं turbine oil system के jacking oil system के बारे में, जो कि हमारा jacking oil pump provide कराता है। अब jacking oil का मतलब क्या हुआ, जो हमारे टरबाइन का जो रोटर है और वो बैरिंग में रोटेट करना है उसे।
तो स्टार्टिंग टाइम पे जैसे ही हमारी स्टीम एंटर होगी, भले ही चाहे हम ल्यूब्रिकेशन प्रोवाइड करा दिया, ल्यूब्रिकेशन प्रोवाइड कराने से हमने कुछ तो उसका फ्रिक्शन लॉसेस को डाउन कर दिया, लेकिन स्टार्टिंग टाइम पे फिर भी हमारा जो रोटर है वो हमारे बेयरिंग के ऊपर इस तरीके से रब करके हुए चलाएगा। तो ये प्रॉब्लम ना हो और जो फ्रिक्शन लॉसेस को और मिनिमाइज करने के लिए हमने क्या किया, स्टार्टिंग टाइम पे जो हमारे टरबाइन और अल्टरनेटर के जो हमारा शाफ्ट होता है उसे हम थोड़ा सा लिफ्ट करा देते हैं ताकि हमारे फ्रिक्शन लॉसेस और कम हो सकें। और jacking oil pump जो होता है हमारा दो तरीके से चलता है, एक होता है एसी ड्राइवन, दूसरा होता है डीसी ड्राइवन। और ये jacking oil pump होता है ये हमारे स्टार्टअप और शट डाउन टाइम पे स्टार्ट होता है। तो आइए समझ लेते हैं इसकी इंटरलॉकिंग और इसकी कंडीशंस क्या क्या होती हैं। जो हमारा नॉर्मल हेडर प्रेशर होता है वो हमारा होता है 180 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि ये हाईली लोडेड हमारे रोटर को लिफ्ट कराएगा तो उसके लिए इसका प्रेशर भी हमारा हाई होता है। इसका जो लो सेट पॉइंट है वो हमारा है 144 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर अब हमें इसे स्टार्ट प्रीमिसेस की बात करें तो उसके लिए सबसे पहले जरूरी होता है कि ड्राइव जो है हमारी रिमोट सेलेक्टेड होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है, जो ल्यूब oil का जो हेडर प्रेशर है वो हमारा 1.62 kg से ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो सक्शन के लिए जो होता है जीओपी के सेक्शन में जो हम oil यूज़ करते हैं वो हम ल्यूब oil जो हमारा पंप होता है उसी के थ्रू ही हम यूज़ करते हैं। अब ये हमारा ऑटो में स्टार्ट कब होगा? जैसे मान लीजिए टरबाइन को हमने स्टार्ट कराना शुरू किया, हमारी स्टार्टिंग में हमारी 150 RPM पे तो हमारी बैरिंग गियर पे घूम रही थी, धीरे धीरे हमने उसमें स्टीम देना स्टार्ट कर दिया और जैसे ही हमारी टरबाइन का RPM 1000 RPM पहुंचेगा तुरंत का तुरंत हमारा जो jacking oil pump है वो हमारा स्टार्ट हो जाएगा। धीरे धीरे RPM उसके और बढ़ेंगे और जैसे ही RPM उसके 1200 RPM से ज़्यादा होंगे तो हमारा jacking oil pump जो होगा वो बंद हो जाएगा। ऑटो ट्रिप में हमारी जो फीडर फॉल्ट्स होंगी वही ली जाएंगी। अलार्म्स एंड इंटरलॉक्स में जो हमारी रिक्वायरमेंट होगी हम अपना फीडबैक अपना वो हम ले सकते हैं। तो अभी हम बात कर लेते हैं, अब सेम जैसे ही हमारी जब कॉस्टिंग डाउन के टाइम पे आएगी, जब हम टरबाइन को शट डाउन करेंगे तो जैसे ही हमारी टरबाइन की RPM 1200 होंगे तुरंत हमारा jacking oil pump स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही हमारे 1000 RPM पे पहुंचेगा हमारा jacking oil pump फिर से बंद हो जाएगा। अब जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि जो jacking oil pump होता है वो AC और DC both driven होता है। तो मान लीजिए इन केस हमारा AC GOP हमारा ट्रिप हो जाता है तो जो हमारा ऑटो स्टार्ट में जो अभी एक ही कंडीशन है वहां पे एक कंडीशन और ऐड हो जाएगी कि AC GOP not running या AC GOP feeder fault. तो उस केस में जो हमारा DC driven GOP pump होगा वो हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम।